असलाम अलेकुम वर्स वेलकम बैक आज का वीडियो एक र्क्वेस्टड वीडियो है जो मुझे यूट्यूब वीडियो में कमें सेक्शन में वसूल हुआ था और मुझे वर्सब में पूछा गया था तर पॉस्टए के हैं हम देख लेते हैं यहां पर पहले यह पूछा था के चलमदीयो जोसी के नीचे उन्होंने कमेंट किया था कि बिल्कुल इसी तरह का profile brand बनाना है जिसमें pipe length डाया भी show होता हो और band बनाने का तरीका भी step by step बताया जाए और Excel से data जो है वो कैसे import किया जाए तो Excel का data तो आलड़ी इस वीडियो में मैंने बताया है मैं इसका link दे दूँगा तो बाकी हम band के बारे में बात करेंगे कि pipe network का जो आप band है वो कैसे बना सकते है यहाँ पे मैंने एक pipe network का band बनाया हुआ है तो मैं इसी को explain करके बताऊँगा आप लोगों को कि आप इस तरह का band जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते है यहाँ पे station है manual number है और उसका natural ground है invert elevation है pipe data मतलब उसका slope हो गयरा है और उसका material हो गयरा जो है वो कैसे आप इसमें show करते हैं कर सकते हैं हम इस वीडियो में यहीं देखेंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से request है कि अगर आप channel पे नए हैं तो आप subscribe ज़रूर कर लें ताके new आने वाले वीडियो के notification आपको on time मिल सकें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक network draw हुआ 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 है जो के existing data से मैंने ट्रा किया हुआ है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ओके तो यह इसका plan view है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे यह plan view है इसका और यह इसका profile view है और यहाँ पे यह वो band है जिसके बारे में उन्होंने पूछा है कि कैसे draw किया जा सकता है तो मैं यहां पे जो है इसके profile property में जाता हूँ यहां पे तो यहां पे हम one by one जो है इसको add भी करके देखेंगे और इसको देखेंगे हम बाद में कि यह कैसे बना सकते हैं तो हम इसको edit mode में चेक कर लेते हैं ताकि वीडियो जो है वो ज्यादा lengthy नहों और आपको समझ भी आज़ें तो सबसे पहले जो है हमने इसमें station लिया है तो station में यहां पे कोई भी आप जो है profile data लें profile data में यहां पे यह station की value होती है आप इसी को यहां से copy करेंगे ओके यहां से आप अपना नाम देंगे इसमें ओके और यहां पे band set में major station में चले जाएंगे यहां से आपने अपना label compose करना है तो label कैसे compose किया है मैं यहां से आपको इड़ यह तक हाइड करता हूँ यह station वाला मैंने band copy किया और इसी को मैं आपको ieड़ करके दिखा देता हूँ यहां भी यहां से इसक करने इस के band height है आपने एसको set विट जो है इसकी यह यहँ पर है और offset from ned यह is zero है ओके यह जो इस line से इसका offset है वो है जैसे मैं अगर इसको मैं अगर कर दूं को मैं इसको apply करके OK करो और यहां पर apply करूं तो यहां पर आप लोगो देख सकते हैं यहां पर यह game create हो है तो यह game ना हो इसके लिए whenane इसको यहां पे zero रखा है मैंने इसको zero कर दिया okay कर दिया apply कर दिया तो यह इसके साथ attach हो गया अब भी हम देख लेते हैं कि इसके यह जो मैंने style रखे हैं वो क्या है यहां पे सिर्फ आपने major station में जाना है compose label में चला जाना है यहां पे सिर्फ एक station value है और यहां पे text है text में यहां पे यह जो है यहां पे station value है और जिसको add किया हुआ तो यहां पे यह station जो है यह बिल्कुल profile के जैसे station हम लगाते हैं same ऐसे यह next है हमारा main hall तो main hall के लिए मैंने यहां पे यह जो है यहां से यह जो आपका pipe data है आपने इसको लेना है copy करना है यहां से मैंने इसको यहां से copy किया और मैंने यहां पे यह main hall number पे इसको rename किया और इसको मैंने यहां पे add कर दिया तो इसमें मैंने setting क्या किया है यहां पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूं manhole number यहां से मैंने इसको header किया, header में सबसे पहले मैंने इसका नाम चेंज किया, उसके बाद मैंने यहां पे, band detail में यहां पे compose किया इसका label, और इसको मैंने यहां पे manhole का नाम दिया, ओके मैं इसको cancel करता हूँ, आप font size इसका दे सकते हैं, जो भी था यह band height होई है, जो पहले हम बात कर चुके हैं, यहां पे अगर आप आए, structure में, तो structure में मैंने यहां पे यहां पे यहां पे इसका यह जो label है, यहां पे इसमें दो label compose किया है, एक station का और एक, यह जो इसका साथ में structure name है उसके लिए, ओके तो station का same ही है, जो हमने पहले किया, ओके, यहां पे structure location दिया, मैंने इसको पहले हमने just station लिया था, इसमें हमने structure station ले लिया, उसके बाद यहां पे यह जो और इसकी यह जो setting है, यह आप लोग देख सकते हैं, यह यहां पे दो text है, इसलिए एक जो है जब two-step को करेंगे, तो वो minus में होगा, यह वाला जो structure name आ रहा है, जो हमारा plan view में है तो इसको मैंने यहां पे जो है offset दे दिया है, left side में तो अभी इसमें compose क्या किया है यहां पे अगर आप आएं, तो यहां पे यह list में structure name के नाम से यह जो option है, इसको आपने यहां पे click करना है, यह यहां पे add हो जाएगा, आपने just इसको ok करना है, ok करना है, ok करना है, तो यह label as it is, आपका यहां पे compose हो जाएगा, ok, तो मैं इसको cancel कर देता हूँ, next label है हमारा ngl का, तो यहां से आपने profile data लेना है, profile data में यहां से आपने यह भी आपका कोई याइक existing label है, आपने उसको लेना है और यहां पे आपने इसको compose करना है, composing में मैंने इसको कहए, past सबसे पहले जब मैंने इसको edit किया, तो यहां पे information में मैंने ngl इसको लिखा है, यहां band set में यहां पे compose label की है, इसको OK करना है तो यहां पे आपका NGL लिखा हूँ आ जाएगा इसी तरह फिर Major Station में आपने चले जाना है Major Station में जब आप जाएगे तो यहां पे आपको EG Elevation आपने जाना है जैसे आप परफाइल में लेते हैं कॉली कोए यहां प्रफाइल हम आपने आपके RS 5 यहां पर आपका लेबल आजा गाएगा प्रफाइल चल्ण के का यह इनव्ल ट बेशन था लेनी है ओर यहां पير यह जो यह जू है यह पाईप डैटा इसको आपने कॉपी करना है और बाद में आपने इसको डट करना है तो पाइप डटा में हमारे पास इन्वर्ट लेवल के नाम से यह आलवडी लेबल जो बना है यहाँ पर मैंने इसको एड कियाई इस एड बटन पे क्लिक करके इसमें मैंने इड़्ट कैयाş है वो हम देख लेते हैं यहां पे यह जो है information है invert elevation और यहां पे यह जो bend detail है यहां पे compose label में चले गए, compose label में जाके पहले आपने इसको invert elevation का नाम दे दिया, ओके यहां से आपने इसका font size ले लिया और यहां से rotation angle middle center और यह जो इसका offset वगएरा है, ओके तो यहाँ पे invert elevation के लिए यहाँ पे देखें तो एक text है अगर आप यहाँ पे आए तो यहाँ पे यह जो inverter compose label का text है वो यहाँ पे आ गया है यहाँ structure में जो है यहाँ पे अगर आप देखें तो यह मैंने delete किया हुआ है यह जब आपको file data से band add करेंगे तो by default यहाँ पे आपको दो option मिलेंगे तो invert elevation जाहें वो हमारे pipe के हैं तो यहाँ पे आपने pipe का option को select करना है यहाँ compose में चले जाना है और compose में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे अगर आप देखें तो एक pipe का invert level मैंने रखा है और एक मैंने out रखा है तो जब आप यहाँ पे लेंगे इसको अगर आपको यहाँ पे यह option मिलती है तो ठीक है यह नहीं तो यहाँ से आपने यह text add करने के बाद यहाँ पे आपने invert in लिखना है और फिर text add करना है और फिर invert out लिखना है इसकी setting क्या रखनी है आपने यहाँ पे invert in में यहाँ पे देखें यह फीचर फीचर पे यह और यहाँ पे यह जो है यह start bend middle पे है और यहाँ पे यह जो content है यहाँ पे यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पे start invert elevation start invert elevation है और यहां से आपने इस arrow पे क्लिक करना है तो यहां पे आ जाएगा उसके बाद आपने ok कर देना यहां पे आपका textile है rotation angle है और यहां पे इसका attachment point है यहां पे भी हमारे पास दो है यहां पे अगर आप देखें तो यहां पे यह सिर्फ इसमे एक ही इसका end वाला जो है वो ही आ रहा है अगर आप इसको यहां पे देखें ओके यहां पे देखें तो next इसके दो दो elevation है क्योंकि एक invert यहां पे end हो रहा है और next वाले का invert हो रहा है इसी तरह इसका यहां पे end हो रहा है इसको जो है यह आपने यहां पे बेंड मिडल पर रखना है इसको और यहां पे यह जो है आपने इसको यहां पे end, invert, elevation लिखके इस एरोपे क्लिक करना है यह add हो जाएगा ओके और यहां पे आपने इसके font, style और यह जो इसकी rotation है यहां पे आप लोग देख सकते हैं यह इसकी rotation है, ओके इसको आपने जो है, minus में आपने offset देना है ताके यह एक elevation line के left में आए और एक right में, right वाला plus में होगा और left वाला minus में होगा, ओके तो यहां पे यह जो है next elevation है, फिर हमने pipe data को यहां से pipe data को लेना है और अबी हमारे पास यह जो है slope है, ओके, तो यहां पे आपने कोई भी elevation जो है आपने इसको edit करना है, तो मैंने एक option को लेकर यहां पे ऐसे ही edit कर दिया है, एड़ेट में जाएंगे यहां Compose Label में तो यहां Compose Label में आपने पहले यहां पे यह जो Pipe Data लिखा है यहां पे आप Pipe Slope भी लिख सकते हैं इसको जैसे मैं यहां पे Pipe Slope कर देता हूँ OK और मैं इसको सेंटर में कर देता हूँ OK, OK, Apply, OK, OK और यहां पर मैं इसको apply करता हूँ तो यहां पर आप देखें यहां पर pipe slope हो गया है अभी हम एड़र पर चले जाते हैं यहां पर ओके यहां पे डर बजाकिए यह मारा पैप है इसको मैं अब कंपोस आपर यहां पे मैंने इसको पैप कर देना यहां पे आपने स्लोप का स इंटर कर देए ओके यहाँपे आपने इसको pipe slope देनी है और यहाँपे आपने इस ऐरोपे क्लिक करना है और इसके अगर आप unit जो है वो ज़्यादा करना चाहिए decimal places तो आप इसको ज्यादा कर सकते हैं उसके बाद यहाँपे आपने enter प्रेस करना है और फिर आपने इसको length देना है तो जब आप इसको length देंगे तो यहाँ पे यह जो option है 2D length तो 2D length को आपने select करके और यहाँ पे अगर आप decimal increase करना चाहिए तो आप यहाँ पे करके आपने justice को ok करना है ok करना है अभी अगर आप यहाँ पे देखें तो इसके जो rotation angle वगरा है जो भी चीज़े हैं यहाँ पे 0 रखा है क्योंकि मुझे इसी तरीके से यह चाहिए था और यहाँ पे यह जो इसकी length है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं apply, ok, ok, apply, ok यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी इसमें decimal places जो हैं यहाँ पे, ok, अभी हमारा pipe, dia and material है तो pipe, dia and material है यह वाला जो लेबल है यह थोड़ा सा आपको time लगेगा इसको create करने में तो मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पे यहाँ information में dia and material है और band में यहाँ पे compose में जाके आपने जो भी यहाँ पे composing करनी आप यहाँ पे कर सकते है dia and material लिखा हुआ है मैंने, ok और यहाँ पे आपने फिर pipe में आ जाना है यह structure वाला जो लेबल है यह आपको जरूरत नहीं होती यहाँ पे यह जहाँ पे structure होता है वहाँ पे जरूरत होती है, तो यहाँ पे pipe है मैं यहाँ पे compose label में जाता हूँ तो यहाँ पे यह अगर आप देखें तो यह label जो बना है इसमें सबसे पहले यह हमने block यूज किया है, उसके बाद फिर हमने line यूज किया है, और उसके बाद text है और फिर block है, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो start arrow है start arrow में यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे यह बैंड middle पे है और यहाँ पे यह जो इसका block का name है, वो यहाँ पे यह जो close fill है, वो मैंने select किया है और block height को मैंने यहाँ पे रखा है 1.5, आप इसको कम या ज्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं और इसकी rotation जो है, वो मैंने 180 रखी है ठीक है, और यह middle right पे है attachment point, इसका offset कुछ भी नहीं रखा मैंने यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप देखें तो यह close blank करके लिखा है अब भी next इसमें अगर देखें तो फिर start line है लाइन आपको यहाँ पे यह जो नजर आ रही है arrow के साथ यह वाली line है तो इसके साथ जो इसकी direction हो गहरा है start point जो है, वो arrow start इसका anchor point है उसके बाद इसका start point anchor point जो है middle left है, use end point anchor तो यह true है उसके बाद end point anchor है तो यह dn है, dn क्या है, dn यह text है जो हमने यहाँ पे लिखता है वो मैं आगे चलके आपको दिखाता हूँ और फिर end point anchor middle left रखा मैंने इसको तो उसके बाद जाके यह मेरा label जो है, यह इस तरह है और यह जो भी आपका pipe की length variable वगरा होगी ठीक है, यह उसके हिसाब से इसकी length को यहाँ पे mention कर देगा ठीक है, और यह जो है यह dia है, जबके length जो है यह उपत जो है, आमने जो देखा था उसमें आएगा यह, ठीक है तो यहाँ पे यह जो इसकी percent length पे रखा इसको और यह मैंने इसको 100% रखा है ओके, तो यह लेबला यहाँ पे आगया उसके बाद अगर dn में देखें तो dn में मैंने simple इसको text लिखा है यहाँ पे अगर आप देखें 2D length हम आगरी देख चुके हैं इसकी, यहाँ पे, यह pipe length जो है यहाँ पे हमने देखी थी तो यह जब pipe आपके variable होंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे यह 47 length का pipe था यहाँ पे यह 60 length का था और आगे 60 ही चला था, चला जा रहा है तो यहाँ पे हमने सिर्फ इसको यह text लिखा है, डाय के लिए mention करने के लिए, तो यह आप यहाँ पे एक में भी लिख सकते हैं तो यहाँ पे next यह dn है यहाँ पे यह text जो यहाँ पे शोर है, वो मैंने यहाँ पे compose किया हुआ है उके, उसके बाद इसका यह जो setting है, next जो है end line है, यह end line जो इस end arrow के साथ यहाँ पे शोर ही है, यह end line है और यह इसकी setting है, आप यहाँ से देखिए इसको, आपने लिए कर सकते है next में जो है, वो यह इसका arrow end है तो arrow end में यहाँ पे जो आप लोग देख सकते है same block है, जबकि इसकी rotation इस तफ़ा 0 है, तो आप लोग देख सकते हैं, पहले कि हमने 180 इसलिए रखी थी, कि हमने इसकी direction चेंज करनी थी, तो 0 में यह right side में create होगा, और जब हमने इसको left side में लेना है, तो 180 पे rotate करना वड़ेगा तो उमीद है, यह concept clear हो गया होगा, कि यह bend जो है हम normally कैसे बना सकते हैं और फिर बाद में हम इसको use करके अपने data के साफ़ से कैसे use कर सकते हैं तो अगर फिर भी इसमें कोई doubt रहा गया हो, तो आप comment section में पूश सकते हैं वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, तो आप इसको like और share ज़रूर करें, thanks for watching अल्ला आफिस